मित्रों आप और हम कही न कहीं किसी न किसी घर में भवन में अवस्य रहते हैं। आपको किन-किन समस्याओं से गुजरना पड़ेगा और उन समस्याओं का क्या समाधान है जिसको करने से आपके यह मनुदशा सरवथा के लिए मुद्ध हो जाएगी। प्रकार के तुटी हो जाए तो आप मानिसिक स्वास्त को प्रभाविद करते हैं। होता है तो वह मानसिक रोगों को दे देती हैं। कि कमी होना, नीद नहीं आना या फिर, स्वाभाविक नीद में परिशानी का अनभव करना, सिर्दर्द होना, ज्यादा तर समय तक सिर्में भारीपन होना, कभी-कभी आत्महत्या का प्रयास करने के विचार मन के भीतर उत्पन होना या आत्महत्या का प्रयास करना बिना वज़ा का उल्टा सिधा, बकना, बक बकाना, आपके यादास्त में कमी आथे जाना, सामाने समस्याओं की स्थिति में गाली-गलोच करने लगना, अपने आपक केवल एक ही विचार को बनाए रखना बार बार अधिक साप सफाई पर ध्यान देना और सकता से अधिक साप सफाई करने से भी आपके मन के भाय का प्रदर्शन होता है नशी की लट लगना या फिर किसी बुरी आदत की लट का सिकार हो जाना और अपने बुरे कारियों को प्रभाव है और साथ ही यह भी बताता है कि राहों का भी पुरा प्रभाव से पीडित व्यक्ति हो चुका है यदि आपके पास इस प्रकार की समस्याइं हैं बनी होई तो मैं आपसे निवेधन करता हूँ चंद्रमा को सही करने से संबंधित कार्य अवस्य करिए यदि आप अपने जीवन में चंद्रमा को सही कर लेते हैं तो विश्वास करिए मानसिक रूप से आप बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे जो भी लोग इस दुनिया में में प्रजित करते हुए देखा हुआ है तो मेंटली स्ट्रांग यदि आप बनेंगे तो निर्शित रोप से लच्मी आपके पास आवस्या आएंगी तो मित्रों यदि आप मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लाइक सेर कमेंट करना मत भूलिएगा चंद्रमा को कै कैसे सही करना है अब इसके उपर चर्चा कर लेते हैं इसके उपर मैंने धेर साधी वीडियो बना रखी है उसका लिंक उपर आई बटन पर दे दिया हूं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना अपनी पुरी टीम की तरफ से मैं आपको पुर्दा की अनंत गहर करता हूं साधर पराम स्विकार करें महादेव कल्यार करें ओम नमस्षिवाय जैसराम